हम लोग आज यहां पर जो भी इकठे होए हैं वी आर आल वोकेशनल ट्रेनर्स और हम लोग रिप्रेजेंट करें जे जम्मु कश्मीर वोकेशनल ट्रेनर वेलफेर असोसियेशन को आज आप देखिए हमारा जो educated youth है highly qualified youth जो है वो आज सडकों पर यहां पर आया और मैं especially जम्मु से आई हूँ यहां पर इस मोहीम में शामिल होने क्योंकि हमारे साथ बहुत ही injustice हो रहा है from 2016 हमने starting से ही हमारी जो higher administration है उसको अपनी demand से रूबरू कर आया है इस टाइम पर हम यहां पर जो इकटे हुए है हमारी एक ही demand है removal of VTPs जो की third parties है because वो हमारा हक खा रही है हमारी जो मेहनत है हम highly qualified youth पूरे JNK, UT के दूर दराज के इलाकों में लगे है लेकिन हमारी जो मेहनत का जादा हिस्ता है वो हमारी third parties खा रही है जिनका यहां पर कोई role नहीं है हम higher administration से मिले हमने अपने LG साहब से पूरी अपनी demands जो है वो discuss की सब भी bureaucrates से अपनी demand discuss की, even हमारे LG साहब ने भी हमें assurance दिया कि हमारे demands जो है वो genuine है, सब demands हमारी genuine है फिर भी अभी तक हमारे लिए कोई job policy frame नहीं की गई है हम January onwards timely अपनी agitation process कर रहे and we are peacefully agitating everything हम लोग आज यहां पर इकटे हुए हैं यही higher administration को बताने के लिए कि please हमारी demands जो है, उनको जल से जल पूरा किया जाए we want only की removal of VTPs क्योंकि जो हमारा हक का चीज है, हमारा हक का जो पैसा है वो हमारे VTPs खा रहे है, जिनका यहां पर कोई लेना देना नहीं है we want हमारी जो BK Singh sir है, उनके पास हमारी already file जा चुकी है LG साब के पास हमारी file जा चुकी है, हमारी demands को जल्दी से fulfill किया जाए आप देखे हमारे साथ बहुत सी ऐसी female VT's है, जो अपने household चीजों को छोड़ के यहां पर आई है बच्चों वाली females यहां पर आई है, आप देखे कितना हमारे उपर कितना गलत चल रहा होगा कि हम लोग आज यहां सडकों पर आ गए है, हम सारे highly qualified youth है, PhD holders है और जब किसी state का youth जो है, वो सडकों पर आता है, that means कि हमारी administration में कहीं न कहीं कोई गडबड है तो हमारी demand यही है कि हमारी जो VTBs है, वो remove किया जाए और एक job policy frame की जाए